स्ट्रक्चर आइसोमर्स ऑलमोस्ट पूरे ही पढ़ लिए, ring chain, tautomerism, metamerism, functional chain और पोजीशन। तो सीक्वेंस ये रहती है, सबसे पहले ring chain, tautomerism, functional, metamerism, chain, फिर पोजीशंस। चलिए यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, ये सब हमें डेफिनेशंस मालूम हो गई। अब हमारे को ये पूछा जा रहा है कि कितने आइसोमर्स होंगे, किसके कितने होंगे, किसके क्या रहेंगे। वो क्वेश्चन अगर हमारे पास पूछा जाए तो वहां से एग्जाम्पल हम बनाते हैं कि भाई isomers, calculate number of isomers. तो कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, तो हेडिंग डाल लीजिए calculations of structure isomers, structural isomers. इसकी कोई ट्रिक बनाना ही बेवकूफ़ी है, क्योंकि ट्रिक आपको कमजोर बना देगी। आप कंसेप्ट्स पे जाओ, आपके लॉजिक क्लियर बनाओ तो आपका फायदा होगा इस जगह, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे मैं बात करता हूं, फर्स्ट एग्जांपल सी एच फोर का कोई आइसोमर्स नहीं होगा, सी टू एच सिक्स का भी कोई आइसोमर्स नहीं होगा, सी थ्री एच एट का भी कोई आइसोमर्स नहीं होगा। तो कहां से आइसोमर्स चालू होंगे? चार कार्बन, ठीक है, और इसके भी दो ही आइसोमर्स बनेंगे, बस एक ये और एक ये, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या हुआ, सी फोर एच टेन से हमारा आइसोमर्स एल्केन में चालू होगा। फिर दूसरा example, first example second, C five H twelve pentane, कितने आइसोमर्स होंगे? तो मेरा तरीका जो है वो ये है कि पेंटेन है, कोई भी एल्केन है, डी ओ यू जीरो है, तो साइक्लिक और डबल बॉन्ड तो आप लगा ही नहीं सकते। तो आप पांच कार्बन कैसे लगाओगे? हमेशा ये एक दो तीन चार पांच, हमेशा ऐसे सोचो। क्या अब इसको क्या करना पड़ेगा, इसकी रिंग, इसकी चेन छोटी करनी पड़ेगी। चेन को छोटी करोगे, कितने कार्बन की बनाओगे? चार, और एक एटम यहां लगाओगे। अब इसको यहां की जगह यहां लगाती कोई दिक्कत नहीं होगी, और इस एटम को यहां लगाओगे तो वो तो वापस वही बन गया। फिर और छोटी कर दो, यही होगा। तो इसके कितने आइसोमर्स होंगे? तीन टोटल। यहां टू थे, यहां टोटल थ्री है। अगर मुझे कहा जाए नहीं आप थोड़ा टफ लेते हो, तो सी सिक्स एच फोर्टीन कैसे निकालोगे? एक दो तीन चार पाँच छः, छः कार्बन। तरीका यही होना चाहिए। अब चेन छोटी करनी पड़ेगी, तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक बार यहां लगा दो, एक बार यहां लगा दो, फिर रिपीट हो जाएगा। क्या आप इसे आप और कोई पोजीशन है? नहीं। कितने हुए टोटल? तीन। अभी और रिंग छोटी कर दें, देखते हैं अपन रिंग छोटी करने में हमारा क्या जा रहा है। तो कितने कार्बन की रिंग हो जाएगी? चार।
पक्का? तो अब आप क्या लगा सकते हो, दोनों एक पे लगा सकते हो, ये और ये आइडेंटिकल है तो फिर इससे बात नहीं है। या फिर आप क्या कर सकते हो, ऐसे लगा सकते हो। क्या इसके अलावा कोई और पोजीशंस एप्लीकेबल है? नहीं। तो कितने हुए टोटल आइसोमर्स? अब इससे छोटा अगर आपने कर लिया कि नहीं हम तो सर तीन की बनाएंगे, तो पांच से ज्यादा बन ही नहीं पाएगी, तो अब इससे ज्यादा आपके आइसोमर्स नहीं बनेंगे। तो टोटल कितने बनेंगे? पांच। बोलो हाँ या ना? कैसे बना रहा हूं ध्यान से समझ लेना। कितने बनेंगे? पांच। फिर एक और एग्जांपल, अगर हमसे पूछा जा रहा है सी सेवन एच सिक्सटीन, अब अचानक बहुत तेजी से बढ़ेंगे और इसके बाद कभी भी नहीं पूछे जाएंगे। हमारा आंसर अंडर टेन डिजिट तक चलता है बस। समझ गए मेरी बात? टेन के बाद कोई भी एग्जामिनर पूछेगा ही नहीं आपसे। तो जब तक हमारा टेन में आ रहा है आंसर तब तक कोई दिक्कत नहीं है। तो कैसे बनाओगे? सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, समझना सात है। चेन को छोटी कर दो, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः, यहां लगा दो, ठीक है। फिर यहां लगा दो और उसके बाद रिपीट हो जाएगा, क्योंकि इधर से देखो एक दो तीन और इधर से भी एक दो तीन, तो इससे ज्यादा छोटा नहीं कर सकते। अब क्या करोगे, और छोटी करो चेन को, कितने कार्बन की कर दो, पांच, एक दो तीन चार पांच, दोनों यहां लगा दिए, दोनों यहां लगा दिए, फिर दोनों ऐसे लगा दिए, बस। तो कितने हो गए? पांच। कोई डाउट? अब कितना कर देंगे? चार। चार की करें, ये चार, कितने बच रहे हैं? तीन, दो एक जगह, एक एक जगह। कहीं कोई दिक्कत आ रही है समझने में? कोई डाउट? तो कितने हुए? दस। और क्या कर सकते हो आप? समझ में आ तो रहा है ना? तो ये हमारे पास कुछ छोटे छोटे पॉइंट हैं कि हम कैसे बना रहे हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात हमारे पास बन चुके हैं। क्या और रिंग छोटी कर सकते हैं? नहीं, नहीं कर सकते। क्या कोई और आइसोमर्स बना सकते हैं हम? सोच के देखें, जल्दी से बनाओ इसको। एक और चीज है अपना, इसका ध्यान, इसको ध्यान से देखिए। इधर पांच के और भी बन सकते हैं। अपन इन दोनों को यहां ले गए, यहां ले गए, अलग अलग नहीं लेके गए। ये बन सकता है, और क्या बन सकता है? ये बन सकता है। तो टोटल कितने हो गए? नो। तो टोटल आंसर कितना होगा इसका?
यानी 10 के अंदर हमारे पास आ गया है, तो यहां तक पूछा जा सकता है बस।